तो हम कह सकते हैं that is AD bisect BC, AD bisects angle A. Hello friends, स्वागत है आप सभी का RVeduTube में। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए क्लास नाइन की मैथ से चैप्टर नंबर सेवन ट्रायंगल्स के एक्सरसाइज सेवन पॉइंट थ्री का क्वेश्चन नंबर टू लेकर के आया हूं। इस video में हम इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। आप बस video को ध्यान से देखिए, अंत तक देखिए। video पसंद आए तो video को जरूर लाइक कीजिए, दोस्तों को भी शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो मुझे कमेंट बॉक्स में राइट कर सकते हैं। अगर आप इस चैप्टर की और भी वीडियो देखना चाहते हैं तो मैं video की Playlist की लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाकर के देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर टू है, AD is an altitude of an isosceles triangle ABC in which AB is equal to AC, so that first AD bisect BC, second AD bisect angle A. इस क्वेश्चन में सबसे पहले तो आपको फिगर नहीं दिया गया है, मैंने फिगर पहले बना रखा है, लेकिन मैं आपको बता दूंगा कि फिगर कैसे बनाया जाता है, ठीक है। तो चलिए देखो, सबसे पहले हम क्या करते हैं कि AD altitude है, आइसोस्केल ट्रायंगल ABC है, तो फिगर बनाने के लिए सबसे पहले आप रफ बनाया करो। क्या बनाया करो? रफ। जैसे मान लो मैं छोटा सा रफ फटाफट एक ट्रायंगल बना लेता हूं ABC। अब यहाँ पर बोला गया कि बाबू देखो AB बराबर है AC के, ठीक है। फिर यहाँ पर बोला है AD altitude. अब मैं आपको पहले अल्टीट्यूड और मीडियन में डिफरेंस समझाता हूं। देखो मान लो कोई ट्रायंगल है, ठीक। अब इसके अपोजिट वर्टेक्स से जो सामने वाली साइड होती है वहां पर ऐसी लाइन डालिए जो इस लाइन को बराबर बराबर पार्ट में डिवाइड करता हो, तो वो मीडियन होगा। लेकिन मान लीजिए ऐसा कोई ट्रायंगल है और इस वर्टेक्स से इसके अपोजिट साइड पर एक ऐसी लाइन डालो जो 90 डिग्री का एंगल बनाए, तो इस केस में होता है एल्टीट्यूड। क्या होता है? एल्टीट्यूड। और जब ये इक्वल इक्वल हो जाता है, मतलब ये पॉइंट मिड में हो जाता है और ये दोनों आपस में बराबर हो जाते हैं, तो ये हो जाएगा मीडियन, ठीक। तो ये डिफरेंस होता है मीडियन और एल्टीट्यूड में। तो यहाँ पर, अ, जैसे बोला है कि ए से हमें मीडियन डालना है, क्या बोला? ए से हमें मीडियन डालना है, तो डाल दीजिए ऐसे डी पॉइंट पर। मीडियन हमेशा वर्टेक्स से अपोजिट साइड में बनता है, ठीक है, मीडियन बन गया। तो इस प्रकार से रफ फिगर को हम ड्रॉ करने के बाद में फेयर फिगर बना सकते हैं। तो ये हमारा फेयर फिगर है। तो यहाँ पर बोला गया है अल्टीट्यूड, तो अल्टीट्यूड का मतलब देखो ये एडी है, अल्टीट्यूड है, यहाँ पर 90 डिग्री बना रहा है। देखो ये जो सिंबल है इसका मतलब 90 डिग्री, क्या चीज? 90 डिग्री। तो इस क्वेश्चन में 90 डिग्री हमको दे दिया गया एल्टीट्यूड बोल करके। तो ये वाला जो एंगल है, angle B D A is equal to angle C D A, ये 90 डिग्री के इक्वल हो जाएगा एल्टीट्यूड की वजह से, ठीक। और ए बी इक्वल है ए सी के, ठीक है, ये भी दे दिया गया, क्यों, आइसोस्केल Triangle है, A B equal to A C, और ये वाली जो ए डी है ये कॉमन हो जाएगी, तो इस प्रकार से हमारा दोनों Triangle क्या हो जाएगा, कंग्रेंट। तो फिलहाल फिगर भी बन गया। अब हम इसका सॉल्यूशन करेंगे। सॉल्यूशन, तो चूँकि देखो हमें बताना है कि जो ए डी है वो बी सी का बाइसेक्टर है, ये बी सी लाइन है, तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए भाई बाइसेक्टर क्या होता है। ठीक है, देखो जैसे मान लो ऐसी कोई लाइन है, अब यहाँ पर इसके मिड पॉइंट से कोई ऐसी लाइन आप ड्रॉ करो जो इस लाइन को बराबर बराबर पार्ट में डिवाइड करता हो। जैसे मान लो ये ए बी है और ये डी है, आपने एम एन कोई लाइन डाली है, तो एम एन लाइन डालने की वजह से ए बी लाइन दो पार्ट में डिवाइड हो रहा है, ए डी और बी डी, और ये दोनों आपस में बराबर हैं। ठीक है, ये दोनों आपस में क्या है, बराबर हैं। तो इससे पता चलेगा डी कहाँ है, डी मिड पॉइंट पर है। तो इसी को बोलते हैं बाइसेक्टर। मतलब कोई लाइन है वो इक्वल इक्वल पार्ट में डिवाइड हो रही है, दो इक्वल इक्वल पार्ट में, तो उसे क्या बोलते हैं, बाइसेक्टर। अब दूसरा क्वेश्चन में बोला है कि एंगल बाइसेक्टर, तो देखो जैसे मान लो कोई एंगल है, ठीक है, और यहाँ से आप कोई ऐसी लाइन डालो जो इस एंगल को दो इक्वल इक्वल पार्ट में डिवाइड करे, जैसे कि ये वाला पार्ट इस वाले पार्ट के क्या हो, इक्वल हो, like A B C D. तो आप कह दो कि angle A B D is equal to angle C B D. तो जब ये दोनों आपस में बराबर हो जाए तो हम इसको क्या बोल सकते हैं, एंगल बाइसेक्टर। मतलब कि अगर ये 30 डिग्री हो तो ये भी 30 डिग्री हो। क्लियर। तो एंगल बाइसेक्टर और लाइन बाइसेक्टर आपको समझ में आया, ये आपका एंगल बाइसेक्टर है, आपका लाइन बाइसेक्टर है। तो जो उसको बाइसेक्ट कर रहा है, जैसे यहाँ पर बीडी बाइसेक्ट कर रहा है तो बीडी बाइसेक्टर हो जाएगा, क्या हो जाएगा, बीडी बाइसेक्ट्स एंगल बी। और यहाँ पर देखो एम एन जो है ए बी को बाइसेक्ट कर रहा है, तो यहाँ पर हो जाएगा एम एन बाइसेक्ट्स ए बी। ठीक, यानी कि जिस लाइन से ये एंगल या ये साइड डिवाइड हो रहे हैं इक्वल इक्वल पार्ट में, तो उस लाइन को बाइसेक्टर बोलेंगे। तो यहाँ पर हमें यह बताना है कि एडी बाइसेक्टर है इस बीसी का, माने कि डी मिड पॉइंट में होना चाहिए, बीडी इक्वल टू सीडी होना चाहिए। क्या होना चाहिए, ये जो एडी है वो बीसी को तब बाइसेक्ट करेगा जब बीडी इक्वल टू सीडी हो जाएगा। ठीक है, और दूसरा एडी एंगल ए को तब बाइसेक्ट करेगा जब angle B A D is equal to angle C A D हो जाएगा। ठीक है, मतलब ये एंगल इस एंगल के इक्वल हो जाएगा। तो हमें बस यही दोनों चीजें प्रूव करनी है। ये प्रूव होगा तो फर्स्ट प्रूव हो जाएगा, ये प्रूव होगा तो सेकंड प्रूव हो जाएगा। प्रूवेंस इतना टफ नहीं है। चलिए देखते हैं कैसे करेंगे।
तो सबसे पहले ये Triangle लेंगे और ये Triangle लेंगे। Consider triangle A B D and triangle A C D, we have, तो क्या है हमारे पास, देखो सबसे पहले तो A B is equal to A C होगा, A B is equal to A C. अब इसका रीजन क्या होगा, गिवन। इसका रीजन क्या होगा, गिवन, ठीक। देखो जो हमारा ए डी है वो इक्वल टू हो जाएगा ए डी के। अब इसका रीजन क्या है, कॉमन। क्या रीजन हो जाएगा, कॉमन, ठीक। अब यहाँ पर angle B D A equal to angle C D A. अब इसका रीजन 90 डिग्री ईच, ठीक है। 90 डिग्री कैसे हुआ, अल्टीट्यूड की वजह से, ठीक है। तो देखो ये साइड, ये साइड, ये angle, so triangle A B D is congruent to triangle A C D. अब reason by S A S rule, ठीक। अब जब दो Triangle कंग्रेंट हो गए तो उनके करस्पॉन्डिंग साइड्स या उनके करस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल होंगे। सो फर्स्ट, अब जब ये दोनों Triangle कंग्रेंट हैं तो इनकी ये वाली साइड इस वाली साइड के इक्वल होगी। So B D is equal to C D, इसका reason by C P C T. Okay, C P C T means corresponding part of congruent triangle. तो जब ये दोनों क्या हो गए, इक्वल हो गए, तो हम कह सकते हैं that is A D bisect B C. Okay, first part prove हो गया। अब सेकंड पार्ट को देखते हैं। सिमिलरली एंगल, देखो अब ये Triangle इस Triangle की कंग्रेंट है तो ये वाला एंगल इस वाले एंगल की क्या होगा, इक्वल होगा। So angle B A D is equal to angle C A D. अब इसका रीजन क्या होगा, ये भी होगा बाय सीपीसीटी। क्या चीज, CPCT, corresponding part of congruent triangle. तो मतलब क्या होगा इसका, ये दोनों इक्वल तभी होंगे जब एडी बाइसेक्ट कर रहा होगा एंगल ए को। सो हम यहाँ पर बोल सकते हैं देयरफॉर AD bisects angle A, ठीक है। तो ये आपने प्रूव्ड कर दिया, यह आपका आंसर होगा। आप चाहो तो इसे राइट डाउन कर लो या video को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि video आपको कैसा लगा। video अगर जरा भी पसंद आया है तो video को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले video में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।